हाई ब्यूटिफल सोल फैमिली फ्रेंज बहुत बहुत शुक्रिया मेरे साथ जुनने के लिए इस खुबसुरत सी फैमिली का हिस्सा बनने के लिए आज हम स्पेशल रीडिंग करेंगे जो फुल मून, स्ट्रॉबरी फुल मून, सुपर मून आ रहा है 14 जून को और वो हमारे क्या लेकर आ रहा है तो डिवाइन का संदेश हम देखेंगे कि हमारे लिए क्या लेकर के आ रहा है स्ट्रॉबरी सुपर मून आज मैं जैसे कॉल हूँ कि मुझे यही कार्ड यूज करना है और यह जो है हमारा पुराना राइडर्स डेक है इस कार्ड को यूज करने का यह हमें अपने रूट्स की साथ कनेक्ट कर रहा है एक बार फिर जैसे हम अपने अथेंटिक सेल्फ में आ रहे हैं हमें अथेंटिक लाइफ की साथ यह कनेक्ट कर रहा है तो देखते हैं हमें आज क्या मैसेज़स मिलते हैं यह जो कार्ड अपने आप में इतना कुछ बोल आप जैसे बहुत लंबे समय की हीलिंग के बाद, बहुत लंबे समय से आप जो खुद पर वर्क कर रहे थे, जो आप की हीलिंग चल रहे थी, जो आप मेहनत कर रहे थे खुद पर, उसके बाद जैसे ये वापस जा रहे हैं, आप अपनी सारी चीजों को छोड़ कर, यहाँ पे जैसे बहुत कुछ पीछे छुट जाएगा, बहुत सारे कप्स जो आप सोचते थे कि आपको बहुत फुल्फिल करेंगे, बहुत खुश किया, तो काफी लंबी healing के बाद, काफी लंबे contemplation के बाद, काफी सोच विचार के बाद, जैसे आप इन सारी चीजों को, हो सकता है, यह किसी के लिए materialistic possessions हैं, किसी के लिए रिष्टे हैं, और किसी के लिए कोई काम है, तो यह आपकी situation के according आपके साथ रेजोनेट करेगा, लेकिन बहुत सारी चीजें आप पीछे छोड़कर, completion की तरफ जा रहे हैं, यह आपकी जिंदगी जो है, एक full circle ले रही है, आप एक बार फिर से अपनी तरफ वापस जा रहे हैं, खुद की तरफ, यह आपको होते नहीं हम भटक जाते हैं, बहुत दूर निकल जाते हैं, ल वापस आजाते हैं, तो कुछ ऐसी feeling आ रही है, इस super moon के साथ, जो हमें घर वापसी के लिए, अपने authentic self में आने के लिए, अपनी soul की तरफ, अपनी खुद की calling को सुनने के लिए, मजबूर कर रहा है, यह जैसे उनके लिए message है friends, जिन्हों ने बहुत कुछ कमाया जिंदगी में, यह नो बहुत कुछ किया आपने, बहुत सारे काम किये, हो सकते है बहुत चीज़े achieve की, लेकिन फिर भी कही न कहीं हार गए, कहीं न कहीं आपने उस अकेले पन को महसूस किया, सब कुछ होते हुए भी, हो सकता है बहुत दौलत कमाई हो, हो सकता है बहुत नाम कमाया हो fame कमाया हो लेकिन फिर भी कहीं न कहीं आप अकेले रह गए और अंदर की खालीपन को आप भर नहीं पाए तो इसलिए एक बार फिर ये यात्रा शुरू होती है और इस वक्त ये जो last card है यहाँ पर six of wands यानि एक बार फिर आप इस victory को हासिल करने के लिए निकल पड़े हैं और ये victory खुद की उपर है तो आप अपने घर की वापसी स्टार्ट कर रहे हैं खुद की तरफ ये यात्रा जो है ये victorious यात्रा अब आप शुरू करेंगे वाव beautiful friends ये जैसे मैंने कहा ना कि हम बिल्कुल authentic self की तरफ वापस आ रहे हैं अपने खुद के साथ जुड़ने के लिए वापस आ रहे हैं और पूरी दुनिया में भटक कर हम ठक चुके हैं हमें कुछ भी हासिल नहीं हुआ सारी चमग धमग देख करके भी हमें ऐसे लगा जैसे हम बिल्कुल दिखारी की तरह हैं और जित इतना भी ले रहे हैं इस प्लानेट से इस वर्ल्ड से कुछ भी हमें फुल्फिल नहीं कर रहा है कोई भी चीज हमें जो है संतुष्ट नहीं कर रही है तो यह यह यात्रा जो है अब खुद की तरफ जाएगी और यह सब के लिए मेसेज है कि आप जिसे अपनी फुल्फिल किया बहुत रेस्लिस एनरजी में भी आप रहे जैसे बहुत सारे काम ट्राइ किये हो सकते हैं बहुत सारे रिलेशनशिप्स ट्राइ किये हो सकते हैं और बहुत जैसे एक एक अंधी दौड में जैसे आप होने के बावजूद आपको कुछ हासिल नहीं हुआ लेकिन यह सार आपका हाट चक्रा अब खुल चुका है और आप एक ट्रू पार्टनर्शिप एक ट्रू लव की तरफ आगे बढ़ रहे हैं और यह जो फुल्फिल्मेंट है यह आपकी खुद की फुल्फिल्मेंट है अब आप जैसे डीप मीनिंग चाहते हैं अपने प्यार को एक एक आपको एक ऐसे सचे प्यार की तलाश है या एक ऐसे सचे प्यार की आपको खोज है जो आपको पूरी तरह से हर लेवल पर फुल्फिल करेगा और वो जब तक आप खुद से नहीं जुडेंगे तब तक वो प्यार आपको हासिल नहीं होता है तो बहुत सारे दुनिया में choices करने के बाद बहुत restless energy में रहने के बाद अब आप खुद को choose कर रहे हैं friends तो ये strawberry full moon जो है एकदम self love की energy लेकर आ रहा है और आप खुद को choose कर रहे हैं यहाँ पर आप खुद के साथ जुड रहे हैं खुद के self love में आप डूब रहे हैं और ये जो है ये literally बहुत लोगों की जिन्दगी में अब जब आपने खुद को choose किया है और खुद से प्यार करेंगे तो आप अपने divine partner को भी attract करेंगे तो आप union की तरफ जा रहे हैं friends आप अपने divine partnership की तरफ आगे बढ़ रहे हैं क्योंकि आप अपने आप से जुड रहे हैं आप अपने heart को open कर रहे हैं अपने mind and body की conditioning से आप बहर निकल रहे हैं और अपने true authentic self को choose कर रहे हैं तो जैसे ही आप ये choice करते हैं friends आप deep self love में आते ह हैं तो आप देखेंगे कि आप अपने true partner को true love को attract करते हैं और वो true love आपके अंदर ही है जिसे आप पहले feel करते हैं तो beautiful energies इस supermoon के साथ हम सब अपने authentic self की तरफ वापस आ रहे हैं friends तो ये हो सकता है किसी को ये बहुत shake ups लगे क्योंकि जब चमक धमक छूटती है तो बहुत क कईयों को नहीं मैं तो कहूंगी सभी को होता है क्योंकि वो एक illusion बरी जिंदगी में हम फसे होते हैं और हमें वही सच्चाई दिखाई देती है लेकिन जब ये घर अबापसी की journey शुरू हो जाती है और जब हम अपनी और मुड़ते हैं और self love में आते हैं तो हम बहुत beautiful ची रहनी के लिए more love and light from Sonia